Hello dear students, CTET दिसंबर 2022 के फॉर्म ऑनलाइन भरे जा रहे हैं। तो आप ऑनलाइन फॉर्म किस तरह से सबमिट करेंगे ए टू जेड इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। न्यू रजिस्ट्रेशन से लेकर फाइनल सबमिशन तक और फाइनल पीडीएफ डाउनलोड करने तक। तो बने रहिए हमारे साथ, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, पॉइंट टू पॉइंट सारी कन्फ्यूजन आपकी क्लियर हो जाएंगी। नहीं तो जो वीडियो अधूरा देखते हैं फिर वो मैसेज करते हैं, प्रॉब्लम होती है, वो फंस जाते हैं, कन्फ्यूजन क्लियर नहीं होगी। तो आज के वीडियो में हम सारी कन्फ्यूजन क्लियर करने वाले हैं, आपको CTET दिसंबर 2022 का फॉर्म ऑनलाइन सबमिट करके दिखाने वाले हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिए जिससे आपके दोस्तों को भी मदद मिल सके। और पहली बार चैनल को विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको अपने मोबाइल में गूगल क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है, सर्च बार में टाइप करना है CTET, यहाँ पर पहला लिंक मिलेगा, इस पर क्लिक कर देंगे। इस तरह से नेक्स्ट पेज ओपन होगा CTET की ऑफिशियल वेबसाइट का। यहाँ पर लिखा होगा अप्लाई फॉर CTET दिसंबर 2022, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। इस तरह से यहाँ पर रेड कलर का मिल जाएगा अप्लाई फॉर CTET दिसंबर 2022, यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपसे कहेगा आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा CTET की उस वेबसाइट पर जहाँ पर आप फॉर्म फिलअप करेंगे। तो ओके पर क्लिक कर देंगे। अब आप इस तरह से इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। आपको हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका डायरेक्ट लिंक दे देंगे, वहाँ से भी आप फॉर्म भरने की वेबसाइट पर डायरेक्ट पहुँच सकते हैं। अब देखिए फॉर्म इन स्टेप्स में आपको कंप्लीट करना होगा। पहले स्टेप में आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है, दूसरे स्टेप में आपको application form को फिलअप करना होता है जिससे सारी क्वालिफिकेशन डिटेल वगैरह, फोटो अपलोड करना, और फाइनल स्टेप में आपको एग्जामिनेशन फ़ी पे करनी होती है। उसके बाद आपको फाइनल प्रिंट डाउनलोड करने को मिल जाएगा। तो आपको फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन करना है, वही हम बताने वाले हैं। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर लिखा होगा न्यू रजिस्ट्रेशन, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आ रहा डाउनलोड इन्फॉर्मेशन बुलेटिन, आप चाहें तो इसका इन्फॉर्मेशन ब्राउजर जो है डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं क्या क्या चीज़ें हैं। तो कुछ चीज़ें आपको ओरली बता दें जो मेन मेन मोटी मोटी चीज़ें हैं। देखिए इसमें जो हमारे कैंडिडेट d.el.ed कर रहे हैं यानी बीटीसी कर रहे हैं वो भी फॉर्म भर सकते हैं, चाहे वो फर्स्ट सेमेस्टर में हो चाहे लास्ट सेमेस्टर में हो। इसे कहा जाएगा अपीयरिंग, चाहे बीएड भी कर रहे हो, ठीक है। ये एनसीटी के अकॉर्डिंग ये अब क्लियर कर दिया गया है। दूसरी बात, जो CTET पास कर लेंगे, CTET सर्टिफिकेट की जो वैलिडिटी है, वैधता है, वो अब लाइफ टाइम कर दी गई है। सात साल या पाँच साल का झंझट खत्म कर दिया गया है, ये बात होगी। अब कुछ चीज़ें यहाँ पर देख लीजिए कि यहाँ पर जो आपको फर्स्ट और सेकंड पेपर दो होते हैं, प्राइमरी लेवल और जूनियर लेवल। प्राइमरी लेवल जो होता है क्लास वन टू फिफ्थ होता है, जूनियर लेवल जो होता है क्लास सिक्स टू एट होता है। यहाँ पर अगर दोनों पेपर एक साथ भरते हैं तो जनरल ओबीसी के लिए यहाँ पर बारह सौ रुपये फीस रखी गई है। एक पेपर भरेंगे तो हज़ार रुपये रखी गई है। अगर एस सी एस टी है इधर कैटेगरी के लिए पाँच पाँच सौ रुपये एक पेपर की और दोनों पेपर के लिए छः सौ रुपये फीस रखी गई है। ये फीस की बात थी। आपको यहाँ पर अपना फ़ोटो सिग्नेचर भी अपलोड करना होगा। फ़ोटो जो है जेपीजी फॉर्म में होना चाहिए और फ़ोटो का साइज़ दस के बी से ज़्यादा और सौ के बी से कम का रहना चाहिए, और सिग्नेचर का साइज़ जो है तीन के बी से ज़्यादा और तीस के बी से कम का रहना चाहिए। इस तरह से ये सारी डिटेल आप चाहें तो पढ़ सकते हैं और आपको एक वर्किंग में मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी की ज़रूरत होती है। इसके बाद यहाँ पर ये सारी इन्फॉर्मेशन को टिक कर देंगे I accept agreement का और क्लिक here to proceed पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पेज में अब आपको वहाँ पर कॉलम मिलेंगे, आपको इन्फॉर्मेशन भरनी होगी। पहला आपकी पर्सनल डिटेल है, यहाँ पर कैंडिडेट्स नेम आपको बता दें क्लियरली, कंफ्यूज ना होइएगा, आपको सारी डिटेल जो है हाई स्कूल के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग ही फिल करनी है। तो यहाँ पर हाई स्कूल के सर्टिफिकेट में जो आपका नाम हो वो भरिए, यहाँ पर सर्टिफिकेट में जो आपके हाई स्कूल के पिता का नाम पड़ा हो वो भरिए, उसी के अकॉर्डिंग माता का नाम भरेंगे। यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ भर लेंगे, पहले डे है, फिर मंथ है, फिर ईयर है। यहाँ पर अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी आपका जेंडर हो। उसके बाद यहाँ पर आइडेंटिटी टाइप, आइडेंटिटी टाइप में यहाँ पर देख सकते हैं आप वोटर आईडी दे सकते हैं, passport, bank passbook with photograph, ration card with photograph, driving licence. इनके अलावा अगर कोई भी आपके पास नहीं है, आप चाहते हैं हम आधार कार्ड भरेंगे, तो यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है any other valid government identity with photograph, ये सिलेक्ट कर लेंगे। ये सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आ जाएगा enter valid government identity number, यहाँ पर आपको अपना इस कॉलम में आधार कार्ड नंबर भर देना है। अब नेक्स्ट आता है प्रेजेंट एड्रेस। अब आपको अपने एड्रेस के बारे में देना होगा। यहाँ पर प्रीमिसेस नंबर या नेम, प्रीमिसेस नंबर यानी आपका हाउस नंबर जो होता है, बिल्डिंग नंबर जिसे कहते हैं, या नेम, यहाँ पर आप अपना बिल्डिंग नेम या हाउस नंबर भर सकते हैं अगर आपको अवेलेबल है तो, नहीं आपका है तो यहाँ पर अपने विलेज का नाम भर दीजिएगा। उसके बाद सब लोकेलिटी ऑप्शनल है, आप चाहे तो भर सकते हैं, अपना सब लोकेलिटी मतलब अपना ब्लॉक वगैरह भर दीजिएगा। लोकेलिटी में आप चाहें तो यहाँ पर तहसील भर सकते हैं। उसके बाद कंट्री सेलेक्ट कर लीजिएगा, जैसे कि ऑब्वियसली इंडिया से है तो इंडिया, अगर अदर कंट्री से तो अदर कंट्री सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर अपना स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए, किस स्टेट से यानी राज्य अपना। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट आपके जनपद यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, पिन कोड अपना भरिएगा। उसके बाद ईमेल एड्रेस यहाँ पर भरेंगे, आपका वर्किंग में होना चाहिए ईमेल एड्रेस क्योंकि वेरीफाई भी किया जाना है। उसके बाद कंफर्म ईमेल एड्रेस, दोबारा से ईमेल एड्रेस भरेंगे। मोबाइल नंबर, यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर भरना है। कंफर्म मोबाइल नंबर, दोबारा से मोबाइल नंबर भरना है। उसके बाद landline number with STD code, any other contact number, ये ऑप्शनल है। लैंडलाइन नंबर अगर है तो भरिए, नहीं तो इसे ब्लैंक छोड़ दीजिएगा। अब नेक्स्ट आता है परमानेंट एड्रेस। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और कम्युनिकेशन एड्रेस यानी प्रेजेंट एड्रेस सेम है तो आपको टिक कर देना है सेम एज प्रेजेंट एड्रेस। अगर अलग है तो यहाँ पर अपना दूसरा एड्रेस दे सकते हैं। उसी के अकॉर्डिंग जैसा भी हमने बताया, प्रीमिसेस नेम या number, sub locality, locality, country, state, district, pin code, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप आती है चूज पासवर्ड। अब यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड बनाना होगा। जैसे आप पासवर्ड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हिंट आ जाएगी आपको किस तरह का पासवर्ड रखना है। सबसे पहले पासवर्ड आपका 8 से 13 करेक्टर के बीच होना चाहिए, इसे ज़्यादा ना हो और कम भी ना हो 8 से।
पासवर्ड में एक कम से कम कैपिटल लेटर होना चाहिए और एक कम से कम स्मॉल लेटर होना चाहिए। उसके बाद नंबर भी होना चाहिए कम से कम एक और स्पेशल करेक्टर भी होना चाहिए। जैसे एग्जांपल के तौर पर आपका जो भी नेम है तो अपने नेम का फर्स्ट लेटर बड़ा रख दीजिए, बाद बाकी सारे छोटे कर दीजिए। कोई एक स्पेशल करेक्टर यूज कर लीजिए, एट द रेट या हैश टैग या डॉलर, यहाँ पर देख सकते हैं, इनको यूज कर सकते हैं। और वन टू थ्री या जो भी आप नंबर रखना चाहें रख सकते हैं। फिलहाल आठ से कम और तेरह करेक्टर से ज़्यादा ना हो। इस तरह से अपना पासवर्ड भरेंगे। उसके बाद कंफर्म पासवर्ड, वही पासवर्ड आपको दोबारा भरना है। सिक्योरिटी क्वेश्चन में आपको चूज कर लेना है। आपका ऐसा कोई क्वेश्चन जिसका जवाब आप भरें तो वो आपको याद रहे क्वेश्चन भी और उसका आंसर भी। आप चाहें तो इसे नोट करके भी रख लीजिएगा। बहुत सारे क्वेश्चन हैं, इनमें कोई सा भी चूज कर लीजिएगा। चूज करने के बाद यहाँ पर सिक्योरिटी आंसर जो आपने क्वेश्चन चूज किया है, जैसे कि हम चूज करते हैं what what is the name of your first school, ये चूज किया। उसके बाद यहाँ पर स्कूल का नाम या जो भी आप अपना हिंट आंसर रखना चाहते हैं वो रख सकते हैं। अब उसके बाद आता है इंटर सिक्योरिटी पिन, जो आपका कैप्चर पिन दिया गया है सिक्योरिटी पिन, इसे आप भरिएगा और सबमिट पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप सारी डिटेल भरने के बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर पॉपअप मैसेज आएगा रिव्यू पेज। इसका मतलब ये है आप सेंड ओटीपी और सबमिट करने से पहले अपने इस पेज का रिव्यू कर लीजिएगा। आइए दिखाते हैं कौन सा पेज रिव्यू वाला होगा, इसे क्लोज पर क्लिक कर देंगे। ये आपके सामने इसका रिव्यू पेज ओपन हो जाएगा रजिस्ट्रेशन फॉर्म का। यहाँ पर देखेंगे अपना name, father name, mother name, date of birth, I mean नीचे स्क्रॉल करके आपने जो भी डिटेल भरी है सभी डिटेल को मैच कर लीजिएगा। उसके बाद सबसे नीचे आएंगे, सारी डिटेल को मैच करने के बाद यहाँ पर आपको टिक करना होगा कि इन इन पार्टिकुलर्स में आपकी डिटेल्स सही हैं। तो जो जो डिटेल्स सही हैं, जैसे my name, इस पर टिक करिए, father name, mother name, date of birth, gender, address, mobile number, email ID, ये सारी डिटेल आपकी सही है तो इन सभी को टिक कर दीजिएगा। यहाँ पर देखिए हमने सभी को टिक कर लिया है। मैच करने के बाद सारी डिटेल्स सही है। नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर I agree पर क्लिक करेंगे। उसके बाद सबमिट एंड सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर कंफर्मेशन पॉपअप आएगा, do you wish to submit registration form and get OTP, yes कर देंगे। इस तरह से यहाँ पर जो आपने मोबाइल नंबर दिया होगा उस मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजा जाएगा। वो ओटीपी भरने के बाद सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर अगर ओटीपी नहीं मिलता है तो रिसेंड ओटीपी पर क्लिक करके दोबारा ओटीपी पा सकते हैं। अब इस तरह से देखेंगे आपका फर्स्ट स्टेप जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है कंप्लीट हो गया है। आपके बाद बता दें, अगर बाई चांस आपसे कोई मिस्टेक हो जाती है तो परेशान ना होइएगा, आप जब करेक्शन डेट निकलेगी तो आप करेक्ट भी कर पाएंगे, क्योंकि जब गिरेंगे तभी तो उठेंगे ना, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाने के बाद यहाँ पर अब आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना होता है, दूसरी स्टेप, तो इसे नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आपका एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा। उसके बाद कंप्लीट application form पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए एप्लीकेशन स्टेटस में कॉन्टैक्ट डिटेल कंप्लीट हो गई है। अब यहाँ पर कॉन्टैक्ट डिटेल पर टिक लगा हुआ है ऑलरेडी। अब आपको पर्सनल डिटेल पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज पर आपको पर्सनल डिटेल मिलेगी। पर्सनल डिटेल में आपके सामने कुछ डिटेल्स फिल होकर ऑलरेडी आएगी, जैसा कैंडिडेट नेम, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका gender, father name, mother name, अब आपको ऊपर स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको अपनी नेशनलिटी चूज करनी होगी, जैसा कि इंडियन है। कैटेगरी में आपके सामने ये कैटेगरी ओपन होकर आ जाएंगी, general, S C, S T, O B C, N C L, जो भी आपकी है वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद अगर आप पर्सन विद डिसेबिलिटी है तो येस करेंगे, नहीं तो नो कर देंगे। इसका मतलब होता है दिव्यांग। उसके बाद एम्प्लॉयमेंट स्टेटस, अगर आप कहीं जॉब वगैरह करते हैं तो एम्प्लॉयड एज अ टीचर, अगर टीचर की जॉब करते हैं करेंगे। एम्प्लॉयड अदर देन टीचर, अगर टीचर के अलावा कहीं जॉब करते हैं वो सिलेक्ट कर लेंगे। अगर कहीं जॉब नहीं करते हैं, आप स्टूडेंट हैं तो not employed select कर लेंगे। उसके बाद ये कैप्चा कोड बनेंगे यानी security pin, save and next पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर फिर से आपसे कंफर्मेशन मांगेगा, येस पर क्लिक कर देंगे। अब आपकी नेक्स्ट स्टेप ओपन हो जाएगी अप्लाई फॉर। यहाँ पर आपको अप्लाइंग फॉर पर सिलेक्ट करना है कि आप किसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं। यहाँ पर आपको पेपर फर्स्ट या पेपर टू या बोथ पेपर, अगर दोनों के लिए सिलेक्ट करना चाहते हैं तो बोथ सिलेक्ट करेंगे। अगर एक एक के लिए सिलेक्ट करना चाहते हैं, जैसे प्राइमरी के लिए सिलेक्ट करना चाहते हैं तो paper one class one to fifth, और जूनियर के लिए सिलेक्ट करना चाहते हैं तो paper second class six to eight. अगर दोनों पेपर देना चाहते हैं तो बोथ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आता है लैंग्वेज वन। लैंग्वेज वन में आप कौन सा सब्जेक्ट रखना चाहते हैं, आइए इस पर सिलेक्ट करेंगे। लैंग्वेज वन में आप इंग्लिश, हिंदी, उर्दू, बंगाली, संस्कृत, ये सारी लैंग्वेज आएंगी। आप लैंग्वेज वन में जो भी रखना चाहते हैं वो इसे सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे आपने लैंग्वेज वन में हिंदी चूज कर लिया, उसके बाद अब आपको लैंग्वेज टू सिलेक्ट करनी है। यहाँ पर जैसा कि हिंदी चूज कर चुके हैं तो हिंदी चूज नहीं करेंगे, यहाँ पर कोई दूसरी लैंग्वेज चूज करेंगे। जो ऑप्शन है इंग्लिश है, संस्कृत वगैरह है, इनमें से आप देख लीजिएगा, वो लैंग्वेज चूज कर लेंगे। उसके बाद अब क्लास वन टू फिफ्थ की क्वालिफिकेशन आएगी, यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। ये one two three four five six ये पॉइंट्स दिए गए हैं। ये पॉइंट का मतलब क्या है ये आपको दिखा दें। यहाँ पर देखेंगे, जैसे आप ये सिलेक्ट करेंगे, इस पर टच करेंगे, यहाँ पर ये ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे। पहला पॉइंट क्या है? पहला पॉइंट है सीनियर सेकेंडरी और its equivalent with at least fifty percent marks and passed और appearing in final year two year diploma in elementary education.
और अगर आपने ट्वेल्थ जो है अपना 50 प्रतिशत अंकों के साथ पास किया है और आपने दो साल का बीटीसी यानी डीएलएड कोर्स किया हुआ है तो वन नंबर वाला ऑप्शन चुनेंगे। उसके बाद अगर आपने ट्वेल्थ पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ किया हुआ है और दो साल का कोई डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन यानी डीएलएड किया हुआ है बीटीसी तो टू नंबर चुनेंगे।
सीनियर सेकेंडरी किया हुआ है यानी फिफ्टी परसेंट मार्क के साथ और चार ईयर की आपका बैचलर ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन है जो बीएलएड कोर्स है, तो आपको थर्ड ऑप्शन सेलेक्ट करना है। सीनियर सेकेंडरी किए हुए हैं और फिफ्टी परसेंट मार्क्स हैं आपके सीनियर सेकेंडरी में और टू ईयर डिप्लोमा है इन एजुकेशन, स्पेशल एजुकेशन है, ध्यान रखिएगा अगर आप स्पेशल एजुकेशन से किए तभी आप फोर्थ सेलेक्ट करेंगे। फिफ्थ वाला आता है graduation with at least fifty percent marks in passed और अपीयरिंग इन फाइनल ईयर। अगर आप बैचलर ऑफ एजुकेशन अगर बीएड किए हुए हैं, अपीयरिंग में है या पास किए हुए हैं और ग्रेजुएशन आपका फिफ्टी परसेंट मार्क के साथ है तो आपको फिफ्थ ऑप्शन सेलेक्ट करना है। सिक्स में आ जाता है पोस्ट ग्रेजुएशन है लगभग पचपन प्रतिशत अंकों के साथ और आपको पास किया हुआ है, आपने अपीयरिंग है बीएड या एमएड में, तो सिक्स ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। अब बात आती है जो हमारे डीएलएड के छात्र हैं बीटीसी के, वो कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर देखिए
पहला ऑप्शन है senior secondary with at least 50% marks in passed और appearing in final year of 2 year diploma in elementary education. आपने 2 साल का बीटीसी कोर्स कर रखा है डीएलएड और आपने ट्वेल्थ में अपने 50% अंकों के साथ पास किया हुआ है, तो आप वन भर दीजिए। अगर आपके ट्वेल्थ में 45% मार्क हैं और एनसीटी के तहत जो है 2 ईयर का एलिमेंट्री एजुकेशन किया है तो आपको सेकंड वाला ऑप्शन भरना है, ठीक है। और बीएलएड वाले हैं वो थर्ड वाला ऑप्शन, तो यहाँ पे आपको इसमें जो है 1 भरना है, 1 टू फिफ्थ वाले में 1। अब बात आती है इसमें 6 टू 8 में, यानी जूनियर लेवल, इसमें देख लीजिएगा क्या करना है आपको। इसमें भी यहाँ पर ओपन हो जाएंगी क्वालिफिकेशंस, आइए आपको दिखाएं। ग्रेजुएशन इन पास्ड और appearing in final year of 2 year diploma in elementary education, जो डीएलएड किए हुए हैं, अगर उन्होंने ग्रेजुएशन भी पास किया हुआ है और डीएलएड किए हुए हैं, अपीयरिंग है, तो वो 1 भरेंगे। उसके बाद एटलीस्ट 50% मार्क्स आइदर इन ग्रेजुएशन और इन पोस्ट ग्रेजुएशन, या तो आपके ग्रेजुएशन में 50% अंक हो और दूसरा है इसमें कैटेगरी आप बीएड होना चाहिए, तब आपको सेकंड ऑप्शन भरना है, 2 भरना है। ग्रेजुएशन विद एटलीस्ट 45% और बीएड किए हुए हैं तो थर्ड भरना है, तीन भरना है। सीनियर सेकेंडरी है with at least 50% marks in pass in appearing BElEd, BElEd है तो 4 नंबर भरना है। सीनियर सेकेंडरी 50% मार्क्स के साथ पास है और BA, BSc, BSc Ed and BA Ed, BSc Ed, ये एजुकेशन होता है, 4 ईयर का कोर्स होता है, ये है तो ये भरेंगे। Graduation with at least 50% mark और स्पेशल एजुकेशन से बीएड है तो 6 नंबर भरेंगे। Any candidate having qualified BEd programme में अगर आप क्वालिफाई किए हुए हैं तो जो भी यहाँ पर है ये सेवन, सेवन नंबर भर देंगे। पोस्ट ग्रेजुएशन में कम से कम 55% मार्क्स हैं और बीएड एमएड किए हुए हैं तो 8 नंबर भरेंगे। तो अब जो डीएलएड वाले छात्र आते हैं उनको क्या भरना है, तो उनको वही भरना है, पहला नंबर वाला 1 भरना है। ग्रेजुएशन आप पास किए हुए हैं और आप 2 ईयर का डिप्लोमा यानी डीएलएड ऑलरेडी अपीयरिंग में है या फाइनल ईयर की अपीयरिंग में है, ये कर सकते हैं आप, पहला वाला 1 यानी भरा जाएगा।
उसके बाद अगला ऑप्शन आता है सब्जेक्ट फॉर पेपर सेकेंड। यहाँ पर आपको पेपर सेकेंड के लिए कौन सा सब्जेक्ट चूज करना है।
देखिए जो साइंस साइड से हैं उन्हें आपको मैथमेटिक्स एंड साइंस सेलेक्ट करना है और जो आर्ट्स साइड से हैं उन्हें सोशल साइंस सेलेक्ट करना है, यानी ज्योग्राफी और हिस्ट्री आएगी, ठीक है। तो आप समझ चुके होंगे बीएससी वाले मैथमेटिक्स साइंस सेलेक्ट कर लें और जो बात बाकी आर्ट कोर्स वाले हैं वो सोशल साइंस सेलेक्ट कर लें। उसके बाद अब बात आती है आपने जो क्वालिफाई कर रखा है डिप्लोमा इन एजुकेशन कर रखा है या डिग्री इन एजुकेशन कर रखा है। देखिए जो डीएलएड और बीटीसी वगैरह होती है या बीएलएड होता है वो डिप्लोमा होता है इन एजुकेशन। तो आप अगर आप बीटीसी से हैं, डीएलएड हैं, बीएलएड हैं तो इस पर टिक करेंगे डिप्लोमा इन एजुकेशन। अगर आप बीएड किए हुए हैं तो बीएड एक डिग्री होती है तो डिग्री इन एजुकेशन ये सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो इनमें से आपको कोई एक सिलेक्ट करना है, जैसे कि हम डीएलएड का बता रहे हैं तो डीएलएड वाले डिप्लोमा इन एजुकेशन सेलेक्ट करें और बीएड वाले डिग्री इन एजुकेशन सेलेक्ट करें। ये सेलेक्ट करने के बाद उसके बाद आपको अब इंटर सिक्योरिटी पिन ये भरना है और सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। फिर से ये चीज़ आएगी कंफर्मेशन के लिए, इस तरह से आप भरने के बाद हर सेशन में आएगा, आप यस कर दीजिए। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आएगी एजुकेशन डिटेल्स। अब आपको यहाँ पर डिप्लोमा जो एजुकेशन है आपका उसकी डिटेल्स देनी है।
पासिंग स्टेटस आपको बताना है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्लिक करेंगे, आप पास्ड हैं या अपीयरिंग है। अगर आपका भी डीएलएड चल रहा है तो अपीयरिंग भरेंगे। अगर आप डीएलएड कंप्लीट कर चुके हैं, फाइनल ईयर का रिजल्ट तक आ चुका है, मार्कशीट मिल गई है, तो आप पास्ड भरेंगे। जो भी आपके ऑप्शन हो वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद ईयर ऑफ पासिंग या अपीयरिंग, अगर आप पास कर चुके हैं तो किस ईयर में आपने पास किया, ये बहुत सारी सन दी गई है नीचे तक। अगर आप अपीयरिंग अभी डीएलएड कर रहे हैं तो किस ईयर में कर रहे हैं वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद कोर्स स्ट्रीम नेम में आएगा एजुकेशन एलिमेंट्री एजुकेशन, इस पर आप क्लिक कर देंगे, एक ही ऑप्शन है। उसके बाद बोर्ड यूनिवर्सिटी नेम, आपने जो डीएलएड किया हुआ है एलिमेंट्री एजुकेशन, उसका बोर्ड यूनिवर्सिटी नेम क्या है, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर बहुत सारे इंस्टीट्यूट ओपन हो जाएंगे, जैसे डाइट जो है, डिस्ट्रिक्ट इंस्टीट्यूट वगैरह यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आपका इसमें कोई सा भी नहीं मिलता है तो नीचे स्क्रॉल करेंगे, सबसे नीचे आएंगे, आपको एक ऑप्शन मिलेगा अदर्स।
इस तरह से देखेंगे आप यहाँ पर अदर्स सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर अदर्स में ये बोर्ड यूनिवर्सिटी का in case of other column open होकर आ जाएगा। आप इसमें अपनी बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम लिख सकते हैं। जैसे जो डीएलएड वाले या बीटीसी के छात्र हैं उनको जो है पीएनपी प्रयागराज कराती है, तो यहाँ पर पीएनपी यानी परीक्षा नियामक प्राधिकारी प्रयागराज, तो आप इसमें लिखेंगे पीएनपी कैपिटल लेटर्स में और प्रयागराज लिख दीजिए या पीएनपी इलाहाबाद लिख दीजिए। यहाँ पर देखिए रिजल्ट मोड का कॉलम जो है ऑलरेडी ब्लॉक है, क्योंकि ये कैंडिडेट जो है अपीयरिंग में है। आप अगर पास स्टेटस में होते हैं यानी आपका पास हो चुका होता है कंप्लीट, तो यहाँ पर रिजल्ट मोड आता, तो आपको परसेंटेज या नंबर्स आप सिलेक्ट करना होता। उसके बाद आप अपने टोटल मार्क्स कितने आए हैं, कितने में से वो भरना होता, तो परसेंटेज ऑलरेडी आ जाती। उसके बाद आता है इंस्टीट्यूट पिन कोड। यहाँ पर आप अपने डाइट या अपने जो प्राइवेट इंस्टीट्यूट है उनका पिन कोड भर दीजिए। ऊपर वाले में देखिए आपको इंस्टीट्यूट का नेम नहीं भरना है, वहाँ पर साफ साफ लिख कर आ रहा है बोर्ड या यूनिवर्सिटी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको ये सिक्योरिटी पिन भरना है और सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। आपको नेक्स्ट स्टेप में फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना होगा, जैसा कि हम पहले ही बता चुके हैं। यहाँ से चूज फाइल पर क्लिक करके बारी बारी से अपना फोटो और सिग्नेचर अपलोड कर लीजिएगा। यहाँ पर जैसे सिलेक्ट करके आप अपनी फाइल को यहाँ पर लाएंगे, जैसे फोटो हुआ या कुछ भी हुआ, तो यहाँ पर इस तरह से ये चीज़ आ जाएगी। आपको क्या करना है, यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर ये ऑप्शंस आ रहे हैं, यहाँ पर अपलोड ओरिजिनल, या यहाँ पर आपको क्या करना है, ये पिंच करना है इस तरह से और इसे स्क्रॉल कर देना इस तरह से। ये यहाँ पर देखिए इसमें फिट हो जाएगा। नहीं फिट होता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पर अपलोड ओरिजिनल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे आपका जैसा होगा आपने बनाया होगा वैसे ही ऑटोमेटिकली आ जाएगा। इसी तरह से सिग्नेचर पर क्लिक करेंगे और सिलेक्ट करने के बाद जो यहाँ पर फॉर्मेट ओपन हो तो अपलोड ओरिजिनल पर क्लिक करके अपलोड कर देंगे। यहाँ पर सामने आ रहा है एक्शन, इस पर अपलोड पर क्लिक करेंगे। इस तरह से देखेंगे बारी बारी से आपके दोनों अपलोड पर क्लिक करने के बाद फोटो सिग्नेचर अपलोड हो जाएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं अपलोडेड डॉक्यूमेंट व्यू जो ब्लू कलर का आ रहा है, आप इस पर चाहें तो क्लिक करके देख सकते हैं कि आपका फोटो सिग्नेचर सही अपलोड हुआ है या नहीं। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे, ये पिन भरेंगे और सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। अब नेक्स्ट स्टेप आएगी चूज एग्जामिनेशन सिटी। अब आपको अपना एग्जाम सेंटर चूज करना होगा। उसके लिए आप यहाँ पर अपना स्टेट सेलेक्ट करिएगा।
स्टेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपका सिलेक्ट एग्जाम सिटी यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर ये ऑप्शन ओपन होंगे, आप किस एग्जाम सिटी का सेंटर रखना चाहते हैं, यहाँ पर अपना शहर जो है चूज कर लीजिएगा। यहाँ पर इस तरह से आप एग्जाम सेंटर भर लेंगे। यहाँ पर टोटल कैपेसिटी, टोटल ऑक्यूपाइड कितना भर चुका है, टोटल वैकेंट कितना भी सीट खाली है। इस तरह से पहले क्या होता है, चार सेंटर सेलेक्ट कराता था CTET, अब आपको कोई एक ही सेंटर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कैप्चा कोड भरना है यानी सिक्योरिटी पिन, और सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। कंफर्मेशन मांगेगा, are you sure want to submit, okay पर क्लिक कर दीजिएगा। ध्यान रखिएगा, आप करेक्शन के वक्त सारी चीज़ें एडिट कर सकते हैं, करेक्ट कर सकते हैं, बट आप एग्जाम सेंटर नहीं चेंज कर सकते, इसलिए सोच समझकर एग्जाम सेंटर फिल करिएगा। चलिए यहाँ पर फिल करने के बाद ओके पर क्लिक करते हैं। अब आपके यहाँ पर फिर से रिव्यू पेज ओपन होगा। रिव्यू पेज चेक करने के बाद ही फाइनल सबमिट करिएगा। यहाँ क्रॉस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखेंगे आपके एप्लीकेशन फॉर्म का रिव्यू पेज है, इसे नीचे स्क्रॉल करके सब कुछ चेक कर लीजिएगा। उसके बाद सभी चीज़ें चेक करने के बाद अब आपको इन पार्टिकुलर्स पर टिक करना होगा कि आपने सारी चीज़ें मिला ली हैं, इन पर सभी पर टिक कर दीजिए अगर आपने सारी चीज़ें मिला ली हैं। उसके बाद आपको डिक्लेरेशन देना होगा, I agree पर टिक कर देंगे और फाइनल सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपसे फिर से कंफर्मेशन मांगेगा, are you sure want to submit the application form, yes कर देंगे। अब इस तरह से देखेंगे आपकी टू स्टेप कंप्लीट हो चुकी है, रजिस्ट्रेशन फॉर्म और एप्लीकेशन फॉर्म। अब आपको नेक्स्ट स्टेप में फ़ी पेमेंट करनी होती है। उसके बाद आपको बता दें, यहाँ पर देखिए मोबाइल नंबर वेरीफाइड हो चुका है, जैसे कि ओटीपी आ चुका है। आपको ईमेल आईडी भी वेरीफाई करनी होती है। पेमेंट करने से पहले आपको बता दें, यहाँ पर ईमेल आईडी भी वेरीफाई कर लीजिएगा। उसके लिए आपको वेरीफाई ईमेल आईडी पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी जो आपने भरी होगी वो शो करेगी। उसके बाद ये सिक्योरिटी पिन भर के यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करना है। अगर आप ईमेल आईडी चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से चेंज ईमेल आईडी पर क्लिक करके चेंज भी कर सकते हैं। चलिए सिक्योरिटी पिन भरिए और सबमिट पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपकी इस रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर ओटीपी एक जाएगा, वो ओटीपी भरने के बाद वेरीफाई पर क्लिक कर दीजिए। नहीं मिलता है तो रिसेंट कोड पर क्लिक करके दोबारा से कोड मंगा सकते हैं। अब इस तरह से आपकी ईमेल भी वेरीफाइड हो जाएगी, लिख कर आ जाएगा your email ID is verified successfully. अब आपको click here to go home पर क्लिक करना है। अब नेक्स्ट स्टेप पेमेंट करने की है। अगर आपने दोनों फॉर्म भरे हुए हैं तो बारह सौ रुपये का पेमेंट करना होगा। पेमेंट आप ऑनलाइन माध्यम से कर सकते हैं, debit card, credit card, net banking, UPI, Paytm, Bhim app जो भी है। यहाँ पर आप आइए, अगर कोई गलती है तो एडिट application form पर क्लिक करके उसे सही भी कर सकते हैं। फ़ी पेमेंट करने के बाद आप कोई भी करेक्शन नहीं कर पाएंगे, फिर करेक्शन डेट का इंतजार कीजिए, तब जो आएगी तब आप करेक्ट कर पाएंगे। अगर आप सारी डिटेल चेक कर चुके हैं तो उसके बाद आप पे एग्जामिनेशन फ़ी पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर मोड ऑफ पेमेंट आएगा, सिलेक्ट करने को ऑनलाइन पेमेंट, इस पर क्लिक करेंगे और प्रोसीड फॉर पेमेंट पर क्लिक कर देंगे। यहाँ ओके पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने ये नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपकी सभी डिटेल शो करेगा, नीचे स्क्रॉल करेंगे। यहाँ पर आपको चूज कर लेना यानी डेबिट, क्रेडिट या नेट बैंकिंग। इस पर क्लिक करने के बाद प्रोसीड फॉर पेमेंट पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपको रिफ्रेश पेज नहीं करना, नहीं तो ये पेमेंट फेल हो जाएगा, बैक बटन भी नहीं दबाना, थोड़ा वेट करेंगे। यहाँ पर देखेंगे पेमेंट पेज ओपन हो जाएगा। अगर आप डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करना चाहते हैं, यहाँ पर देखिए क्रेडिट कार्ड सिलेक्ट है। अगर आप डेबिट कार्ड यानी जो एटीएम कार्ड होता है उससे पेमेंट करना चाहते हैं तो वो सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर अपना कार्ड नंबर भरेंगे, एक्सपायरी डेट, मंथ और ईयर भरेंगे, सीवीवी कार्ड के पीछे तीन अंकों का होता है वो भरेंगे, कार्ड होल्डर नेम आपका कार्ड पे नाम क्या लिखा है वो भरेंगे और मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे। ध्यान रखिएगा पेमेंट गेटवे जो है टेन मिनट्स का ही टाइम देता है, अगर इससे ओवर हुआ तो ये टाइम आउट हो जाएगा। तो जल्दी से डिटेल भरने के बाद मेक पेमेंट पर क्लिक कर लीजिएगा। आप चाहे तो internet banking, QR code, UPI के माध्यम से भी पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपके सामने फीस स्ट्रक्चर लिखकर आ जाएगा। कन्वीनियंस फी अगर कोई चार्ज पड़ता है तो आ जाएगा, नहीं पड़ता है तो जीरो लिखकर आएगा। कोई जीएसटी वगैरह पड़ती है तो आ जाएगी, नहीं तो यहाँ पे देखिए जीरो लिखकर आ रहा है। और टोटल पेमेंट बारह सौ रुपये का यहाँ पर प्रोसीड भी पेमेंट पर क्लिक कर देंगे। थोड़ा वेट करेंगे, प्रोसेसिंग हो रही है, रिफ्रेश या बैक बटन नहीं दबाना है। अब आपके बैंक से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी यहाँ भरने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना है। आपको प्रोसेसिंग होने तक वेट करना है। ध्यान रखिएगा बैक का रिफ्रेश बटन बिल्कुल भी ना दबाइएगा। इस तरह से आपका यहाँ पेमेंट डन हो गया है, फाइनल सबमिट भी हो गया है और आपके यहाँ मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वेरीफाई हो चुकी है। यहाँ पर लिखकर आ जाएगा डाउनलोड कंफर्मेशन पेज, इस पर क्लिक कर देंगे और अपना पूरा फॉर्म जो है कंप्लीट डाउनलोड कर लेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये इंटरफेस ओपन होकर आ जाएगा। आइए आपको बताते हैं कहाँ से आपको डाउनलोड करना है। ऊपर कॉर्नर में देखेंगे यहाँ पर आपको मिलेगा email confirmation page, download confirmation page. आप यहाँ पर डाउनलोड कंफर्मेशन पेज पर क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिएंगे और उसके बाद ईमेल कंफर्मेशन पेज पर क्लिक करके आपकी ईमेल पर भी ये पेज भेज दिया जाएगा। तो फॉर फ्यूचर रेफरेंस दोनों ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिएगा, डाउनलोड भी कर लीजिएगा और ईमेल पर भी सेंड कर लीजिएगा। इस तरह से आप अपना सफलतापूर्वक फॉर्म भर पाएंगे। कोई प्रॉब्लम है तो हमें कमेंट करके पूछेगा और नहीं तो हमारे इस Telegram Group से जुड़िए जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है माई डाउट्स करके, वहाँ अपनी कन्फ्यूजन क्लियर कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो देखने।